हिंदू लड़कों को भी बरबात किया जा रहा है एडल्ट मूवीज दिखा रहे हैं पॉर्ण मूवीज दिखा रहे हैं और पॉर्ण मूवीज देखने के बाद में एडल्ट मूवीज देखने के बाद में क्या होगा फिर आप मास्टर बुड़ेट करना शुरू कर दोगे सोशल मीडिया पर इन दिनों एक मास्टर सुर्गियों में बने हुए हैं अपने बयान में मास्टर नहस्त मेथून यानि मास्टर बेशन के लिए वर्ग विशेश को जिम्मेदा ठेरा दिया लेकिन हिंदू लड़कों को भी बरबात किया जा रहा है मुस्लिम लड़के आपको ऐसे दिखेंगे उनके कई सारे लोग ऐसे आपको मिलेंगे जो हिंदू के लड़कों को एडल्ट मूवीज दिखा रहे हैं और पॉर्ण मूवीज दिखा रहे हैं और पॉर्ण मूवीज देखने के बाद में अडल्ट मूवीज देखने के बाद में क्या होगा आप में एकसाइटमेंट आएगा और जब आप में एकसाइटमेंट आएगा तो आप क्या करोगे या तो आप कोई ऐसा पार्टनर जूंड़ोगे जिसके साथ में आप सेक्शूल रिलेशन बना सको अब अगर आपको वो लड़की मिल गई तो अच्छी बात है और नहीं मिली तो क्या होगा फिर आप मास्टर बुलेट करना शुरू कर दोगे हस्त मैसुन समस्ते होगे मूट मारना वो करना शुरू कर दोगर तुम्हारी जानकरी के नहीं बता दू यह हिंदूओं के लड़कों के साथ में हो रहा है लड़कों के शेक्शुल पावर को कम करने का भी जिहाद चल रहा है जो अभी नहीं मालूम अंदर हमारी जो फ्रेटर्निटी है हमारा जो रिलीजिन के लड़के हैं उनको कैसे खाया जा रहा है अभी यह जानकारी नहीं है और कराने वाले कौन है यही आप देखो इस तरह अप橋 गो कि чको अनके अक्तर्स खोने मुंस्ली आप आओंगे वो मुस्ल्म है और उनको देखने वाले कोने उनको देखने वाले मुस्लिम नहीं हैं उनको देखने वाले नामक एक यूटूब चैनल चलाते हैं अपने बयान में सर्दाना ने कहा के मुस्लिम यूवक, हिंदु यूवकों को पॉर्ण मुवीज दिखा रहे हैं ताकि वो लोग एक्साइटेट फील कर सेक्स पार्टनर की तलाश करें और यदि सेक्स पार्टनर ना मिले तो वो हस्त म से तुनकर अपने इच्छा को समाप्त करें एक शिक्षक होने के बावजूद वर्ग विशेश को लेकर बच्चों के मन में ग्रणा बनना निहायती शर्मनात और घटिया करते हैं जिसे ये मास्टर ललित सर्दाना अंजाम दे रहे हैं साथ ही ललित सर्दाना ने जब ऐसे शब्दों का इस्तमाल किया होगा तो क्लास में छात्राएं भी होंगी छात्राओं के सामने ऐसे शब्दों का इस्तमाल किया जाना क्या उचीत है अब देखना होगा ललित सर्दाना के खिलाफ क्या कारवाही होती है